ब्रेक के बाद आप सभी का कार्यक्रम तारे सितारे में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आचार्य जी हमारे अगले दर्शक का सवाल जानते हैं।
जी बिल्कुल।
नाम सुमित, डेट ऑफ बर्थ पंद्रह नौ उन्नीस सौ सत्तर, टाइम सुबह के एक बज के पंद्रह मिनट, जन्म स्थान अल्मोड़ा। प्रश्न है कि बुद्ध की महादशा में अभी आगे समय कैसा रहेगा और क्या उपाय करने चाहिए?
आचार्य जी जानना चाहते हैं ये बुध की महादशा के बारे में क्या उपाय कर सकते हैं उसके लिए।
बिल्कुल भैया, जैसा कि आपकी पत्रिका का हमने विवेचन किया है, अभी जो वर्तमान में दौर आपकी पत्रिका में चल रहा है, कहते हैं जब सबसे बड़ी चीज़ शास्त्र के अंदर बताई गई है कि मनुष्य का जो विपरीत योग कहाँ से बनता है। आपकी जो पत्रिका का हमने विवेचन किया, मंगल अंगारक दोष आपकी पत्रिका में लगा हुआ है, सूर्य ग्रहण आपकी पत्रिका में लगा हुआ है, बुध चांडाल दोष आपकी पत्रिका में लगा हुआ है, चंद्रमा की महादशा आपकी पत्रिका में चल रही है, चंद्रमा का भी ग्रहण आपकी पत्रिका में लगा हुआ है। बुध महाराज जी आपके द्वादश भाव के मालिक हैं, लेकिन द्वितीय भाव के अंदर विराजमान हैं, त्रिकोण के अंदर जाकर विराजमान हैं, व्यापार का अच्छे अधिष्ठाता का योग बनाते हैं, अच्छे धनार्जन का योग बनाते हैं, विदेश यात्रा का योग बनाते हैं, अच्छी सफलताओं का योग बनाते हैं। परंतु आपकी पत्रिका में बुध चांडाल दोष होने से जो आपकी पत्रिका में बुध महाराज जी का शुभ प्रभाव है वह समाप्त हो गया है। आपके जीवन में क्या है, समस्याएं असफलताओं का योग बना सकते हैं, पेट से संबंधित परेशानी का योग बना सकते हैं, कोई छुपे दुश्मन कान करा सकते हैं और कहीं से किसी केस में आपको फंसा सकते हैं। बुध महाराज जी का जो चांडाल दोष परिहार पूजन आपको करना चाहिए और बुध महाराज जी के मंत्रों का जप करना चाहिए। बुधवार के दिन एक सफेद गाय का दान करना चाहिए, गंगा जल का पान करना चाहिए और महीने में कम से कम एक बार गंगा स्नान करने से जो बुध महाराज जी की पीड़ाओं का योग है समाप्त हो जाएगा, अच्छी सफलताओं का योग बन जाएगा।
चलिए इसी के साथ एक और दर्शक, उनकी परेशानी भी सुनते हैं।
जी बिल्कुल।
हम उड़ीसा से बोल रहे हैं, हमारा नाम अंजू है। हमारे पति के बारे में जानना चाहते हैं। हमारे पति का नाम प्रदीप है। उसका डेट ऑफ बर्थ दिसंबर बारह नाइनटीन सिक्सटी सिक्स रात आठ बजकर चालीस मिनट पर उड़ीसा में। उसका बिजनेस नहीं चल रहा है और लो मार्केट में काफ़ी पैसे फंसे हुए नहीं मिल रहा है।
आचार्य जी अंजू जानना चाहती हैं अपने पति प्रदीप के बारे में, उनको व्यवसाय में कुछ परेशानियां चल रही हैं, क्या उपाय उनके लिए कर सकते हैं?
बिल्कुल बहन, जैसा कि इनकी पत्रिका का हमने विवेचन किया है, अभी इनकी पत्रिका में मंगल जी की महादशा चल रही है और मंगल जी के महादशा के अंदर जो अंतर इनकी पत्रिका में चल रहा है वह शनि जी का चल रहा है। हमने बताया है मंगल शनि की युति कहीं भी बनेगा वहाँ पर उस कार्य में ठप होने का योग बन जाता है। उस समय के बाद ही मनुष्य के जीवन में सफलताओं का योग बनता है। जैसा कि इनकी पत्रिका का हमने विवेचन किया है, 7 नवंबर 2013 के बाद जैसे इनकी पत्रिका में शनि जी का समापन होगा, बुध महाराज जी का आगमन होगा, इनके जीवन में सफलताओं का योग बन जाएगा। चंद्रमा शुक्र की जो युति इनके छठे भाव के अंदर बैठे हुए हैं, वहां से क्या हुआ, इनके धनार्जन में लॉस का, परेशानियों का योग बन सकता है। इनकी पत्रिका के अंदर जो कैरियर भाव के अंदर राहु महाराज जी बैठे हुए हैं, राहु जी भी इनके काम में थोड़ा सा रुकावटों का योग डाल सकते हैं। ऐसे में करना क्या है, सबसे पहला कार्य करना है मंगल जी का विशेष पूजन करना चाहिए। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम शाह राहुवे नमः, इस मंत्र का जाप करना चाहिए। और राहु जी के मंत्रों के बाद इनके वजन के और जो जौ होता है उसको बहते हुए जल में प्रवाह करना चाहिए। इंद्र जो कच्चे दूध में डाल करके भगवान शिव को अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से जो इनका धन इनको वापस नहीं मिल रहा है, भगवान शिव की कृपा से इनको प्राप्त हो जाएगा। और विशेष करके एक पूजन इनको बता रहा हूँ, जो भगवान शिव का विशेष पूजन होता है, वह पूजन सुबह तीन बज के चालीस मिनट पर प्रारंभ करना है और सुबह सात बजे के पहले पहले समाप्त कर देना। एक हजार आठ कमल के पुष्पों से भगवान शिव का एक पूजन होता है, शिव सहस्त्र नाम मंत्रों से वह पूजन करा देती हैं तो इनके कैरियर में, इनके जीवन में जो समस्याएं चल रही हैं, सारी समस्याएं समाप्त हो जाएंगे। आने वाला समय इनका सुखद हो जाएगा।
भगवान शिव की पूजा उपासना अंजू अगर आप करवाती हैं तो जो परेशानियां चल रही हैं व्यवसाय में वो निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी। आचार्य जी अगले दर्शक की परेशानी भी जानते हैं।
जी बिल्कुल।
मेरा नाम पंडित जी अनु सैनी है और मेरा जन्म अम्बाला कैंट में इकतीस अक्टूबर 1984 सुबह दो बज के पैंतालीस मिनट में हुआ है। और मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मेरे करियर के बारे में और मेरे कुंडली में गवर्नमेंट जॉब लिखी है कि नहीं लिखी, और मेरे शादी के बारे में कि कब तक हो जाएगी, और कि मतलब कि आगे का मेरा जो भविष्य है वो कैसा रहेगा।
आचार्य जी अनु जानना चाहती हैं अपने विवाह के बारे में और साथ ही गवर्नमेंट जॉब के बारे में, उनके लिए क्या उपाय कर सकती हैं?
बिल्कुल अंजू, जैसा कि आपकी पत्रिका का हमने विवेचन किया है, सूर्य महाराज जी नीच राशि के अंदर विराजमान है आपकी पत्रिका में, सिंह लग्न के अंदर आपका जन्म हुआ है, शुक्र चांडाल दोष आपकी पत्रिका में बना हुआ है। विवाह भाव के अंदर भी थोड़ा सा मंगल महाराज जी आपके विवाह में रुकावटों का योग बना रहे हैं। राहु जी की महादशा चल रही है और राहु जी की महादशा के अंदर जो अंतर आपकी पत्रिका में चल रहा है वह बुध का चल रहा है। विवाह का योग 2013 जून के बाद आपके विवाह का योग बन जाएगा। जो सरकारी नौकरी का प्रश्न आपने किया है उसमें थोड़ा सा समस्याओं का योग बना हुआ है। आपको एक उपाय करने से आपके जीवन में सफलताओं का योग बन जाएगा। उपाय क्या करना, जो आपकी पत्रिका में लक्ष्मी ग्रहण दोष बना हुआ है उसका निदान करना चाहिए और जो पितृ दोष आपकी पत्रिका में बना हुआ है उसका निदान करना चाहिए। एक माणिक रत्न आपको धारण करना चाहिए, सूर्य भगवान का पूजन करना चाहिए, पिता का सम्मान करना चाहिए। यह कार्य करना प्रारंभ कर दीजिए, आपके जीवन में अच्छी सफलताओं का योग बनेगा, अच्छी नौकरी का योग बनेगा, विवाह का भी योग बन जाएगा।
अनु आचार्य जी ने आपको उपाय बताए हैं आपकी दोनों परेशानियों के लिए, उनको करना शुरू कर दीजिए। भगवान शिव की आप विशेष पूजा उपासना करिए, भगवान सूर्य को अर्घ दीजिए और अपने माता पिता का सम्मान करिए। इन उपाय को आप करती हैं तो दोनों ही परेशानी आपके विवाह से संबंधित और आपकी सरकारी नौकरी से संबंधित दूर हो जाएंगी। आचार्य जी इसी के साथ एक बार फिर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो आने के लिए।
जी आपका भी।
दर्शकों आज के लिए हमारे कार्यक्रम में बस इतना ही। आचार्य विनोद कुमार जी ने जो आपको उपाय बताए हैं आपकी परेशानियों के लिए, उनको करिए और अपने जीवन से अपनी परेशानियों को दूर करिए। फिलहाल मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।